हेलो दोस्तों, हमारे इस YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बताने वाले हैं आपको कि दो manhole की दूरी कितनी होनी चाहिए और इसका कितना कितना डाया होना चाहिए। तो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि आपको कंटिन्यू वीडियो मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, maximum distance between manholes, ये हमारे दो manholes हैं, ठीक है। ये हमारा कवर है, ये ब्रिक वर्क की चिनाई रखी है हमारी, ये हमारा manhole, ठीक है। ये हमारा बीच में ह्यूम पाइप है। तो देखिए, अगर हमारे पास में 200 mm का ह्यूम पाइप है तो उसकी दूरी हमारी मैक्सिमम 20 फीट होनी चाहिए, 20 फीट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर हम 20 फीट से ज़्यादा रखते हैं तो उसमें हमें सर्विसेज करने में दिक्कत आएगी, मेंटेन करने में दिक्कत आएगी। मान लीजिए ह्यूम पाइप हमारा फुल हो गया पानी से और पाइप हमारा चौक हो गया तो उसमें उसको सफाई करने में दिक्कत आएगी। तो इसलिए 200 mm डाई की दूरी हम मैक्सिमम 20 फीट रखते हैं। 300 mm डाया हमारा ह्यूम पाइप है तो उसकी दूरी हम 30 फीट रखते हैं, इससे ज़्यादा नहीं रखते। और 500 mm ह्यूम पाइप है हमारा, 500 mm डाया का ह्यूम पाइप, तो उसकी दूरी 45 फीट होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, <clears throat> ठीक है। अगर इससे ज़्यादा रखते हैं तो वही मेंटेनेंस करने में दिक्कत आएगी, सर्विसेज करने में दिक्कत आएगी। और इससे ज़्यादा बड़ा ह्यूम पाइप है तो इससे ज़्यादा फिर उसकी दूरी बढ़ती चली जाएगी। तो अब ये देखिए, इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है हमारे पास में आपको बताने के लिए कि जो inspection chamber होते हैं और गली चैम्बर होते हैं वो क्या होते हैं और उसकी दूरी कितनी होनी चाहिए manhole से, ठीक है। तो ये देखिए, हमने यहाँ पर डायग्राम बनाया, ये हमारा गली चैम्बर है और ये हमारा soil waste pipe inspection chamber है, ठीक है। तो ये आता है हमारा सॉइल वेस्ट से, ये इस inspection chamber में जितना भी पानी आता है वो सॉइल वेस्ट का आता है, और गली चैम्बर का जो पानी आता है वो हमारा बाथरूम से आता है, किचन से आता है, ठीक है। तो ये हमारा इन दोनों के बीच में हम एक manhole बनाते हैं, तो इसको जो कनेक्ट करते हैं इसका भी सॉइल वेस्ट इसमें आता है, इसका भी वेस्ट वाटर इसमें आता है। तो इन दोनों के बीच की दूरी 15 फीट होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। वही चौक होने का ख़तरा रहता है, इसलिए इसकी हम दूरी 15 फीट तक रखते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको बताने के लिए, क्योंकि हम जब भी बिल्डिंग में प्लम्बिंग काम करते हैं तो नीचे डक्ट वाले पोर्शन में हम एक manhole बनाते हैं और एक inspection chamber बनाते हैं और एक गली चैम्बर बनाते हैं। अब इस manhole की का जो कनेक्शन होता है वो सीधा सीवर लाइन में हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारा <clears throat> था बताने के लिए कि 200 mm का ह्यूम पाइप का दूरी कितना होनी चाहिए, 300 कितना होना चाहिए, 500 कितना होना चाहिए, ठीक है। ऐसे ही डाया बढ़ता चला जाएगा और उसकी दूरी भी बढ़ती चली जाएंगी। ये हम आपको आगे आने वाले वीडियो में बताएंगे कितने कितने डाया पे कितना कितना होना चाहिए। तो ये हम जनरली यूज़ करते हैं, इसलिए बिल्डिंग में 300 का यूज़ होता है, ज़्यादातर 300 का और 500 का और 200 का यूज़ होता है। तो <clears throat> ज़्यादातर साइट इंजीनियर जब काम करते हैं साइट पर तो उनको मालूम होना चाहिए कि हमारा ह्यूम पाइप इतना है तो उसका चैम्बर कितना दूरी पर होना चाहिए, ठीक है। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करो, सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाना है, क्योंकि जो भी हम वीडियो बनाते हैं आप तक ज़रूर पहुँचेगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही काफ़ी है, अगली वीडियो में हम मिलते हैं आपसे। ओके।